हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग दोस्तों। यहाँ पर आज के इस वीडियो में लाइनमैन के दोस्तों बारे में बात करूँगा। यहाँ पर जो वैकेंसी आई हुई है आईटीआई के लिए दोस्तों, अगर आपने आईटीआई किया हुआ है इलेक्ट्रीशियन से, ठीक है, तो दोस्तों आप इसमें भर सकते हैं, बहुत सारे पोस्ट हैं। तो दोस्तों यहाँ पर इस वीडियो को बिल्कुल कंप्लीट देखना, मैं यहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप फॉर्म कैसे भरना है, कौन सा लिंक मिलेगा आपको, क्या नोटिफिकेशन है, सैलरी क्या है, क्या प्रोसेस दोस्तों मैं कंप्लीट आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को पूरा देखना। और दोस्तों यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है जो कि आईटीआई के लिए स्पेशल बनाया गया है ग्रुप, तो वहाँ पे आप लोग ज्वाइन हो जाना अगर आपने जो है आईटीआई किया हुआ है, डिप्लोमा किया हुआ है तो ठीक है। आप टेक्निकल ब्रांच से हैं तो भी आप ज्वाइन हो जाना, क्योंकि मैं यहाँ पर हर तरह की वैकेंसीज और आईटीआई के जितने भी एग्ज़ाम है, गवर्नमेंट जॉब है, मैं वहाँ पर पोस्ट करता रहता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। और दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, मैंने ये टेक्निस ये मैंने ऑफिशियल जो है नोटिफिकेशन डाउनलोड किया है। और दोस्तों यहाँ पर ये पब्लिक नोटिस है, ठीक है, इसको दोस्तों आप भी डाउनलोड कर सकते हैं या फिर मैं इसका डायरेक्ट लिंक दे दूंगा, आप वहीं से डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और कैसे अप्लाई करना है ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। दोस्तों यहाँ पर पब्लिक नोटिस देखते हैं क्या लिखा हुआ है। Online application form of the eligible candidate are inviting for filling of the. दोस्तों यहाँ पर असिस्टेंट लाइनमैन की ये भर्ती है इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट के लिए, ठीक है। और ये दोस्तों कैटेगरी वाइज वैकेंसी यहाँ पर दिया हुआ है, आप देखेंगे दोस्तों जनरल की 25 पोस्ट यहाँ पर देख सकते हैं, ओबीसी की 14 पोस्ट है, एससी की 9 पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस की 5 पोस्ट है और टोटल दोस्तों यहाँ पर तिरपन पोस्ट है, ठीक है। आप देखो ये बिल्कुल गवर्नमेंट जॉब है और इसको आपको भरना चाहिए, मौका बार बार नहीं मिलता अगर आपने आईटीआई किया है। आप लोग अदर एग्ज़ाम की भी तैयारी कीजिए, लेकिन फॉर्म भरना चाहिए। दोस्तों यहाँ पर टोटल तिरपन पोस्ट है, जिसमें से यहाँ पर कुछ टर्म एंड कंडीशन दिए गए हैं। दोस्तों इसका जो है ऑफिशियल वेबसाइट जो है ना ये वाला है, W W W dot Chandigarh dot G O V dot in. हालांकि मैं इसका अप्लाई लिंक मैं आपको दे दूंगा, वहाँ से आप डायरेक्ट इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कि इसमें जो है क्या क्या अब बाकी डिटेल है। देखिए ये डिटेल जो आपको मैंने बता रहा बताया है, ये देखिए मैंने बता दिया, जो पोस्ट है ये दिया हुआ है। इसके बाद यहाँ पर पोस्ट के बाद क्वालिफिकेशन की बात करूँ, जो कि दोस्तों यहाँ पर क्वालिफिकेशन जो है आप देख सकते हैं, matric pass from the recognise board या फिर यूनिवर्सिटी या equivalent with ITI trade certificate. Lineman, देखिए यहाँ पर दो तीन तरह के ब्रांच है, लाइनमैन, इलेक्ट्रीशियन या फिर वायरमैन। ये जो है आपको होना चाहिए ITI. Knowledge of the Hindi या फिर पंजाबी, आपके पास हिंदी या फिर पंजाबी नॉलेज होनी चाहिए। इसको दोस्तों यहाँ पर सर्टिफिकेट वगैरह भी कुछ लगेंगे। साथ में यहाँ पर है कि सर्टिफिकेट आप ICT skilled course, course of the computer concept triple C eighteen hour hour from our government recognise reputed institute which is the ISO nine thousand certified government of India N T. दोस्तों यहाँ पर आपके पास सर्टिफिकेट भी होना चाहिए ट्रिपल सी का, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपकी उम्र जो है ना अठारह साल से लेकर के सैंतीस साल तक होनी चाहिए। देखिए एकदम क्लियर मेंशन है यहाँ पर।
ई डब्ल्यू एस कैटेगरी को भी है, अनरिजर्व या फिर सबके लिए है। इसका दोस्तों यहाँ पर ओबीसी के लिए जो है यहाँ पर अठारह से चालीस साल तक है, अठारह से बयालीस साल फॉर एस सी कैटेगरी है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो भी गवर्नमेंट, ये सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है तो यहाँ पर सब कुछ वही अप्लाई होंगे जो कि गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल होते हैं। सिलेक्शन का तरीका जो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ऑब्जेक्टिव टाइप रिटन टेस्ट हो गया, मल्टीपल चॉइस एमसीक्यू सौ नंबर के। The level of the question be at ITI standard and जो दोस्तों आप लोग तैयारी कर रहे हो वही सब कुछ होगा। और the candidate would be considered to qualified with written test and unless और until the obtained forty percent. Minimum आपको क्वालिफिकेशन चालीस परसेंट इसे मांगा गया है, कोई इंटरव्यू नहीं है। The duration दोस्तों दो घंटे का जो है पेपर होगा आपका। Online application will be called for the fill up the post, ये सिर्फ ऑनलाइन एप्लीकेशन ही लिए जाएंगे, कोई ऑफलाइन जो है यहाँ पर आपको नहीं लिया जाएगा। सिलेक्शन प्रोसेस क्या है दोस्तों, आफ्टर the written test, परीक्षा के बाद आपको जो है आंसर की मिलेगा, देखने को मिलेगा। इसके बाद जो है आप वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जाएगा, वहीं से आप देख पाएंगे। इसके बाद जो है committee of marks obtained by the candidate in written test will be upload on the website, वहाँ से आप अपने नंबर भी देख सकेंगे। मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगा, वहाँ पे जो टॉप मोस्ट रहेगा उनको जो है सिलेक्शन किया जाएगा। बाकी दोस्तों यहाँ पर appoint provisional appointment letter will be issue to the selected candidate after appoint the film. यहाँ पर जो है देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या है कि जो एक ज़रूरी चीज़ है, the provisional waiting list for the above cost will be reformed approved which will be valid for one year. तो यहाँ पर प्रोविजनल वेटिंग लिस्ट भी जो है दोस्तों यहाँ पर किया जो कि एक साल के लिए रहेगा, जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। बाकी दोस्तों यहाँ पर procedure for submission online application, पहले आपको इसे विजिट करना है। इसके बाद एप्लीकेशन फ़ी नॉन रिफंडेबल दोस्तों एक हज़ार रुपया है यहाँ पर जनरल के लिए, पाँच सौ रुपया है एस सी के लिए और हैंडीकैप्ड के लिए विकलांग के लिए जीरो रुपया है। तो यही है दोस्तों, यहाँ पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, इसका ये जो है ऑफिशियल जीमेल आईडी है, आप पूछ सकते हैं। जिसकी डेट के बाद दोस्तों यहाँ पर नौ तारीख से स्टार्ट है, नौ जनवरी से, और इकतीस जनवरी तक चलेगा और तीन तक जो है फीस जमा कर सकते हैं। यही कुछ डिटेल है दोस्तों, बाकी इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है। आंख बंद करके भर दीजिए अगर आपको भरना है तो, बाकी आपकी इच्छा है। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। इस तरह से अपडेट पाने के लिए चैनल जुड़ सकते हैं। नमस्कार, मेरा नाम पंकज, आप देखते हैं Pankaj Edutech. जय हिंद।